नमस्कार। अभी कुछ दिनों पहले ही युद्ध विराम की घोषणा हुई, लेकिन अचानक एक बार फिर इजराइल और फिलिस्तीन में हालात तनावपूर्ण हो गए हैं और इससे नाराज इजरायली सेना ने गाजा में जोरदार हमले किए हैं। इजराइल का आरोप है कि युद्ध विराम होने के बावजूद Hamas भड़काऊ गुब्बारे छोड़ रहा है, जिससे इजराइल की जनता को काफी नुकसान हुआ है। इजराइल की माने तो Hamas उसके इलाके में कॉन्डम के अंदर विस्फोटक भरकर हमले कर रहा है। इजरायली वायुसेना इसी से नाराज होकर बुधवार गाजा पट्टी में Hamas के ठिकानों पर हमले करती हुई नजर आई। इजराइल का कहना है कि Hamas के सदस्य कॉन्डम को फुलाकर उसके अंदर कोयले जैसे विस्फोटक को भरते हैं और फिर उसे इजरायली इलाकों में उड़ा देते हैं। इन गुब्बारों के फटने से आग लग जाती है। यही नहीं, कई कॉन्डम्स के अंदर विस्फोटक पदार्थ भी भरकर उड़ाए जाते हैं, जिससे वो जहां भी गिरते हैं वहीं पर विस्फोट हो जाता है। दक्षिणी इजराइल में इन गुब्बारों की वजह से आग लगने की घटनाएं काफी तेज हो गई हैं। कॉन्डम गुब्बारों की वजह से इजराइल में हजारों एकड़ की फसल नष्ट हो गई है। इससे लोगों को नुकसान उठाना पड़ा है। इजरायली सेना के मुताबिक इन कॉन्डम गुब्बारों का उद्देश्य लोगों को मारना और भारी तबाही मचाना होता है। इन गुब्बारों की चपेट में अक्सर बच्चे आ जाते हैं, जो लालच में फंसकर उसे छू देते हैं या फिर उसे लेने के लिए दौड़ते हैं। इन विस्फोटों में कई इजरायली बच्चे भी घायल हुए हैं। इजरायली मीडिया की माने तो कॉन्डम गुब्बारों के अलावा घर में बनी पतंगे भी विस्फोटकों से लैस होती हैं और उनके गिरने से आग लग जाती है। इन गुब्बारों पर जन्मदिन की बधाई लिखी होती है या फिर वो कॉन्डम के अंदर हवा भरकर बनाए गए होते हैं। इन पर I love you तक लिखा होता है ताकि लोग उसके लालच में फंसे और विस्फोट की चपेट में आ जाएं। मीडिया की माने तो इजरायली सेना के मुताबिक कई बार केवल एक गुब्बारा होता है और कई बार बड़ी तादाद में गुब्बारे एक साथ उड़ाए जाते हैं ताकि ज्यादा वजनी विस्फोटक पदार्थ को इजरायली इलाके में गिराया जा सके। Hamas के इस काम में भूमध्य सागर से आने वाली तेज हवाएं भरपूर मदद करती हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक गुब्बारे या कॉन्डम से बने विस्फोटकों को मार गिराना आसान नहीं होता। इन हमलों के जवाब में इजरायली विमान ने बुधवार तड़के गाजा पट्टी में उग्रवादियों के ठिकानों पर जोरदार हमले किए। ये पिछले महीने Hamas के साथ युद्ध को समाप्त करने वाले संघर्ष विराम के बाद पहला हमला है। वहीं अगर इजराइल में राजनीतिक स्थिरता की बात करें तो काफी जद्दोजहद के बाद बेंजामिन नेतन्याहू गए हैं और विपक्ष ने समझौता करके सरकार बनाई है, जिसके नेता बने हैं नफ्ताली, और नफ्ताली के आते ही चुनौती पेश हो गई है। वैसे जानकारी देते चलें कि बेनेट भी एक कट्टरपंथी इजरायली राष्ट्रवादी हैं। देखना होगा आगे क्या होता है। वैसे मीडिया की माने तो सेना को पश्चिमी तट पर और गाजा इलाके में अलर्ट पर रखा गया है।